हेलो दोस्तों कैसे हो मजे में या मजे में चाहिए God bless you brothers and sisters मोज लो रोज लो ना मिले तो सरदार जी की वीडियो देख लो जी हाँ दोस्तों बिलकुल ठीक देख रहे हैं आप आज की वीडियो में भी आपको बिलकुल मोज होने वाली है 50 रुपे में आपको unlimited खाना मिलने वा कि आप देख पारे हैं बिलकुल सजा हुआ है हमारा टेबल खाने के साथ लच्छे की quality देखो बहुत मतलब मेरे मुझ में बोलते होए पानी आ रहा है दोस्तों और जहां पे सस्ता सुंदर स्वादिष्ट खाना मिलता हो वहां पे हम पहुंची जाते हैं और आपको जरूर दिखाते हैं दोस्तों तो जैसा कि आप देख रहें हैं दोस्तों पूरी के अंढर ये लोग डाल की filling कर रहे हैं मुंक की डाल और उुडट की दाल की फिलिंग है दोस्तो उसके बाद इसका जो आटा है वो दरदरा पिसा हुआ है इनके मुताबिके special पिसवाते हैं और double fry करके इसको एकदम करारी करके जो एकी कडाई से घालते हैं दोस्तो में आपको अलू की सब्जे सर्व होती है प्यास जो कि आज सोने के भाव में वह सर्व होता है और में पहली बार मैं आपती दे दी जाती है उसके बाद जितना चाहो उतना ले सकते हैं अनिमिटेड दोस्तों तो दोस्तों अब आप वीडियो इंजॉय करें और इसके बाद हम इनके ओनर से बात करते हैं और पूछते हैं कि ये किस तरह की क्वालिटी यूज करते हैं कोई कॉम्प्रोमाइस तो नहीं कर रहे हैं और ये स्कीम कब तक चलेगी कर दोछते हैं और ये स्कीम कर दोछते हैं कर दोछते हैं और ये स्कीम कर दोछते हैं कर दोछते हैं ये बहुत अच्छा लगा मुझे आप कब से आ रहे हो ये जब से स्टार्डिंग होई है न तुकान की तब से आ रहूं है अब कर दोछते हैं और इसके अंदर श्टाफिंग अना बहुत अच्छी हुए आपको कैसा लगा ये पूरी मेर को अच्छी लगी पूरी एक नंबर तो दोस्तों बात करते हैं अब पंजाब जिरो माइल्स के ओनर से सब्सक्राइब बहुत बढ़ी है सबसे पहले शुब नाम अंगत शर्मा तो शर्मा बताइए कि यह जो कैट्रिंग का काम है कितना पुराना आपका यहां अभी लेटर स्टार्ट कि अगर के बात करें तो हमारी यह जनलेशन है तक्रीवन 50 साल हमार यह इसका नाम जोड़ने का विजन यह था कि concept हमारा कुछ इस तरीके का था कि आप यहां पर अगर एंटर होते हैं तो आप संपंजाब जीरो माइल्स अब यहां पर एंटर होते हैं तो आपके लिए पंजाब आ गया मतलब भी खाईए पंजाब आपको मिलेगा है तो अब अब यह तो होगी क्वांटिटी की बात तो हम क्वालिटी में कैसे मतलब ग्रेवी बनती है अब जो चाप की ग्रेवी है यह सब चीजे इसमें मतलब ड्राइफ फूर्ट नक्स विरा डलते हैं आपके डाउट को टेस्ट किया तो आपको समझ आ रहोगा कि कितने रिच क्व मतलब प्रॉपर जिस तरह से ग्रेवी बनाई जाते काजू मगस से आप उसी तरह से उसको बनाते हैं कोई वह मिलावट नहीं और कोई कंप्रमाइज नहीं है अब यह बताईए आप सारे खाना भी अनलिम्टेट आप सर्व कर रहे हैं तो यह जो कितने टाइम तक है पहले के लिए रखी हुई है ताकि आपका जो खाना है यह लोगों के जुबान तक पहुंचे आपने अनलिमिटेट की बात छेडी तो मैं आपको मेंशन करना चूंगा कि बेड़ मी पूरी इसमें 50 रुपे में अनलिमिटेट है यह हमारा दो बज़े तक अवेलबल रहता है हमार चीज़ की रिक्वार्मेंट है जैसी जिसकी चॉइस है वैसे हमने रखिया और वह भी हमारी अलिमिटेश आपके उसमें मेंशन करना चाहूंगा कि जो हमारे दोस्त यहां पर आ नहीं सकते हैं यहां है और हमारा टेस्ट अगर मिस्स करने हैं तो स्विगी और जमेटों पे इस बीज़ों से लेगे केटिरिंग से चाहरा गुपेट्स हो फंक्षम का फंचन फंचन्स हो शादी पार्टी कुछ भी टाइप का फंक्चन हो इस लोगों से हम प्राइस करते हैं तो सो रुपे में यह केटिरिंगा प्राइस है तीन सबजी मिसी रोटी चावल नान और त इसके साफ से हमारे मेन्यू भी कस्टमाइब जाता है मैने प्लेट हो सकता है उसी साफ से अच्छा एक और बात बता यह जैसे आपने का कि हमारी किचन है तो माल लो अगर कोई आपको सो बंदों का ओडर देता तो आप कितरी दियार करवा देंगे सब्सक्राइब करने का तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूं आपको पचास रुपे की यह प्लेट है पूरी आपको मिलती है और यह अनलिमिटीड है और वैसे ही उसी वे में आपको यह अम्रिश्वरी नान मिलता है दोस्तों इसमें आपको छोले मिलते हैं पंजाबी यह असी रुपे कॉस्ट करता है और इसमें आपको रहता भी मिलता है साथ में और साथ में दोस्तों इनका यह जो नवरतन थाली है जो आप देख रहे हो यह भी unlimited concept है दोस्तों इसमें आपको नान लच्छा डाल मखनी यह देखो आपको शाही चाप और शाही पनीर जो है कि आपको मिलने वाला है तो भाई आपको गुलाब जामुन मिलने वाला है रायता भी मिलने वाला है मिक्स मिलन सब्सक्राइब करें दोस्तों तो हम इसमें से एक पीस लेंगे और एक लच्छा मतलब लच्छा देखो प्रॉपर पका हुआ यह चीज मुझे बहुत अच्छी लगी है प्रॉपर जो पका हुआ लच्छा है बहुत बढ़िया मतलब खाना जो ने पहली बात तो रंगत जो और खुश्बू में जो मसाले की आ रही है इन्होंने बताया कि यह जो मगज और काजू की ग्रेवी बनाते हैं दोस्तों जब इनसे बात वी थी हमारी तो वही जो खुश्बू एकदम आ रही है और दाल में तो मक्षन एकदम बल्ले बल्ले है उस्तों हम छोले भी थोड़ लगने वाली है आपकी दोस्तों पका बता रहा हूं लट्री लगने वाली है हां जी आपके आज़े पाजी बहुत अठा लगा मुझे बहुत अठा लगा मैं आपको दिखाता हूं लाइक इसमें तो यह दो दाल की फिलिंगे इसके अंदर ओह ओह अप देख रहे पूरी- को चकते हैं और मेरी वी फेवरेट है दोस्तों यह आलू की सब्जी और यह बेड में पूरी ट्राई करते हैं पंजाबिच कावागा के हैं जो मसाले अंदर डाले गए हैं अजमाइन सौफ उसका पहतरिन फ्लेवर उबर के आ रहा है और आलू की सब्जी देखो कितनी जो पाजी कुछ ट्राई कर लो आप भी तो बहला अच्छा ट्राई करते हैं दोस्तों तो दोस्तों इसको जो है कि चाप की ग्रेवी के साथ कहा कर देखते हैं अबंस्थ कर आल्टीमेट और थोड़ा मिक्स वेज भी लेते हैं इन्होंने मिक्स वेज जो है दोस्तो फ्राई करके बनाई है जो कि मेरी बिल्कुल फेवरेट है मतलब आप इसे अंदाया लगा लो मेरे हाथ रूक नहीं रहे दोस्तों तो अभी पनीर के ऊपर ट्राई करते हैं तो थाली के अंदर मेरे को सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मिक्स वेज और चाप और पनीर और साथ में जो लच्छे है ना बहुत यूनिक है यार इसके तो मतलब पड़ते ही पड़ते खुलती जा रही है जिसने कम बजचेट में आके खाना खाना है तो बही वह इन दोनों पर जा सकता है यहां तो वह बज पूरी खाए तो यही था आज की वीडियो का मकसद दोस्तों और आगे भी हम आपको ऐसे ही जहां पर अच्छे स्कीम मिलती हो तो अच्छा खाना मिलता हो तो आपको अच्छी जगाओं पर लेकर जाएंगे आप इतना प्यार देते हो इसी तरह से हमारे चैनल को प्यार देते रहो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं नमस्कार